आई एकुराल जी जी पेटी एमपर सर पहले तो बहाई स्विकार करें अपडेट दें टार्गेट तो आपके सारे छप पर फार के आगए हजार रुपे के लिए रुकेंगे की नहीं आई देखे आपने तो पहले ही कहा था कि जो भी एक टार्गेट दें उसे माना नहीं जाएगा क्योंकि आप टार्गेट तो फोर डिजट्स के हैं तो मैं पूरी तरह आपसे सहमत हूँ पोजिशनल टार्गेट जो है एक जार के उपर के हैं स्ट्रक्चर बहुत ही शांदार है स्टॉप ने एक ब्रेकाउट दिया है आज इसकी पुष्टी हो गई है क्योंकि आप जो है क्लोज अशाड़े आट सो के उपर पहली बार आएगा तो एक फिफिफ्टी के उपर क्ल हाँ यह तो रखना है चार डिजिट का तो हमारा टार्गेट पहले से ही है और सबसे बड़े बात नहां क्या है इस स्टॉक में आप एक चीज़ समझेए एक तो खराब बादर में गट नहीं रहा पहली चीज़ दूसरा जैसे बाजार ठीक होता है भागने में सबसे पहले लागे रहता है तो यह दोनों क्वालिटी होती है उस स्टॉक की जो बहुत ही मजबूत है या तो फंडामेंटरी या चार्ट पर या किसीं से और हो जिससे तो यह सारी कंडिशन्स जो है एक टेजी वाले स्टॉक की पूरी कर रहा है और इसलिए मेरे खाल से बार बार कुन को अधानी गूर्प की तरह है कभी अचार रात को खराब ख़बर आ जाया जाए यूने और नो सो वोट के 10% नीचे मिले वो रिस्क हमेशा रहती लेकिन हाई रिस्क हाई रिटन वाले स्टॉक में यह है बट पहले से फंडामेंटर काफी बहतर और मजबूत हो चुके है इ मैं उस लेवल पर आज़े हूं जहां पर मेरी कोस्ट के आज़ पास पहुंचेगा नहीं शेयर और तब मैं सेफ रहूंगा तो एक वो दूसरी स्टेडिजी हो सकते है लेकिन पेटियम बिल्कु कुनाल जी के मैं साथ हूं